तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को सबसे पहले Updated WrestleMania 40 के match card को देखते हुए। तो भाई कौन कौन से मैचेस ऑफिशियल एक बार नज़र डाल लेते हैं। वैसे तो आपको आइडिया होगा ही, लेकिन एक बार सब ओवरऑल देख लेंगे तो सब कुछ प्रॉपर याद आ जाएगा। Roman Reigns versus Cody Rhodes undisputed title का मैच ये आपको नाइट टू में देखने को मिलेगा WrestleMania के। मेन इवेंट है भाई ये एंड बहुत ही मैसिव मैच है। देखना है कि यहाँ से क्या डब्ल्यू का एक नया एरा स्टार्ट होगा या फिर रोमन की रेन कंटिन्यू होगी। इयो स्काई वर्सेज बेली का मैच है विमेंस टाइटल का ये दूसरा मैच है। रिया रिप्ली वर्सेज बेकी लिंच तीसरा मैच विमेंस वर्ल्ड टाइटल का। Seth Rollins versus Drew McIntyre चौथा मैच है वर्ल्ड चैंपियनशिप का। The Rock and Roman Reigns versus Seth Rollins and Cody Rhodes. WrestleMania night one का मेन इवेंट है, पांचवा मैच है। सिक्स पैक चैलेंज यानी कि tag team title ladder match आपको देखने को मिलेगा छठा मैच। सातवां मैच है Gunther versus Sami Zayn intercontinental title का। उसके बाद Jimmy Uso versus Jey Uso आठवां मैच हो गया। नौवां मैच हो गया AJ Styles versus LA Knight का। उसके बाद यूएस टाइटल का है मैच दसवां एंड ये है Logan Paul versus Kevin Owens versus Randy Orton के बीच में। Jade Cargill Bianca Belair and Naomi versus Damage Control का मैच आज ही अनाउंस हुआ। ग्यारहवां मैच एंड काफी ऑब्वियस है कि Rey Mysterio and Dragon Lee versus Santos Escobar and Dominik Mysterio भी ऐड हो जाएगा WrestleMania के कार्ड में because challenge deliver हो ही गया तो ये ऐड होगा ही होगा। तो ये होगा आपका बारहवां मैच एंड फाइनल जो थर्टींथ मैच होगा भाई अपना वो होगा Pride versus the Final Testament यानी कि बॉबी लैशली की फैक्शन एंड उधर कैरन क्रॉस की फैक्शन के बीच में। तो ये होगा आपका ओवरऑल WrestleMania का कार्ड एंड अभी के हिसाब से कार्ड कैसा दिख रहा है कमेंट करके बताना। मेरे हिसाब से बहुत ही बेटर कार्ड है, बहुत ही बैंगर कार्ड है। इसमें से भाई मैं आपको इतने सारे मैचेस बता सकता हूँ ना कि बैंगर जाएंगे, पूछो ही मत। रोमन कोडी अनडाउटली भाई, इयो स्काई वर्सेस बेली भी टॉप नॉच होगा, रिया रिप्ली वर्सेस बैकी लिंच भी, सेथ रॉलिंस मैकेंटायर का भी मैच टॉप नॉच होने वाला है। WrestleMania night वन का मेन इवेंट अपना टैग मैच भी भाई टॉप नॉच ही होगा। Ladder match tag team title का आप समझ ही सकते हो कितना मैसिव होगा। गुंथर वर्सेस सेमी ज़ेन भाई ये तो पहले भी हो चुका है, बताने की नीड ही नहीं है कि कितना अच्छा मैच होता है ये। Jimmy Uso versus Jey Uso, AJ Styles versus LA Knight से भी हाई होप से। लोगन पॉल का मैच वैसे भी स्पेशल होता है तो इस बार तो रैंडी ऑर्टन केविन ओवेंस दोनों हैं। Jade Cargill बियांका ब्लेयर ये दोनों एक टीम में, तो ये भी अच्छा डिलीवर करेंगी। बाकी भाई इतने सारे मैचेस है, लगभग सारे के सारे मैचेस परफेक्टली डिलीवर करने वाले हैं, तो अब क्या ही चाहिए, इतना बेस्ट कार्ड है। क्या सोचते हो भाई आप इसके बारे में कमेंट करके बताना। मेरे हिसाब से सारी कमी पूरी कर देगा ये कार्ड अगर कुछ ऐसे स्नीक्स बीच में रह जाते हैं तो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। WrestleMania night वन की ticket sales देख लेते हैं। तो कल ही मैंने आपको नाइट टू के भी बारे में बताया, तो उसको के ऊपर भी एक बार नजर डाल लेंगे बाद में, लेकिन अभी नाइट वन को देख लेते हैं। ये आप लोग देख सकते हो रसलटिक्स की अपडेट है। अवेलेबल टिकट्स है one thousand eight hundred and fifty five यानी अठारह सौ पचपन। करंट सेटअप कैपेसिटी तो sixty two thousand two hundred fifty one की। डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं टिकट sixty thousand three hundred and ninety six यानी कि अठारह सौ पचपन टिकट्स बचे हुए हैं। मेरे हिसाब से भाई ये कुछ ज़्यादा टिकट्स नहीं बचे हुए हैं, WrestleMania इतना क्लोज है उसके बावजूद। तो ये है कुछ नाइट वन के हालात। नाइट टू के लिए ज़्यादा टिकट्स ऑब्वियसली बिके हुए हैं, कल ही मैंने आपको बताया था, लेकिन फिर से दिखा देता हूँ। अवेलेबल टिकट्स अभी के हिसाब से नाइट टू के लिए वन थाउजेंड फिफ्टी फोर है, यानी कि आठ सौ से ऊपर टिकट का फासला है यहाँ पे नाइट वन में।
800 टिकट्स कम बिके हैं। इसकी भी सेटअप कैपेसिटी सेम ही है। तो ये है भाई नाइट टू नाइट वन के हालात। नाइट टू के लिए ज़्यादा टिकट्स बिके हैं ऑब्वियसली, लेकिन अभी के हिसाब से मेरे हिसाब से अभी भी भाई ये कहीं ना कहीं टिकट्स कम बिके हैं, because WrestleMania कोई छोटा मोटा इवेंट नहीं है जिसके लिए आपको वेट करना पड़ रहा है कि भाई हमें आखिरी वीक में घुसना है, एंटर करना है, तब जाके टिकट्स बिकेंगे। बट स्टिल जो भी है भाई डब्ल्यू डब्ल्यू के बिजनेस पे शक नहीं कर सकते हैं। अभी रिसेंट में जो भी बात सब हमने देखा है, तो ये है नाइट वन एंड नाइट टू के टिकट सेल्स को लेके सबसे लेटेस्ट सबसे रिसेंट अपडेट। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Jade Cargill को लेके। तो भाई Jade Cargill को आज स्मैकडाउन के अंदर फाइनली उनका WrestleMania मैच मिल गया, जहां पे कि वो टीम अप करने वाली हैं नेओमी एंड बियांका ब्लेयर के साथ फेस करने के लिए डैमेज कंट्रोल यानी कि कायरी सेन, आस्का एंड डकोटा काई को। अब हमारे लिए भाई ये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है, हमारे लिए कोई बड़ा मैच नहीं है, because हमारे पास बहुत सारे अल्टरनेट ऑप्शन हैं एंड इससे बड़े बड़े मैचेस हैं। लेकिन अगर आप Jade Cargill के हिसाब से सोचोगे, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे भाई, तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ा मोमेंट होने वाला है ये। वो WrestleMania के अंदर कंपीट करने वाली हैं। कहाँ वो AEW के अंदर थी, कहाँ वो अपना दूसरा ही WWE मैच WrestleMania में कंपीट करेंगी, पहला रॉयल रंबल एंड दूसरा WrestleMania. रिएक्ट करा इसके ऊपर Jade Cargill ने, काफ़ी एक्साइटेड काफ़ी overwhelmed दिखती हैं, लिखती हैं like you all I am going to my first WrestleMania at that I am performing, it just hit me, life is crazy. तो कहती हैं कि मैं अपने पहले WrestleMania में जाने वाली हूँ जहाँ पे मैं परफॉर्म करूँगी एंड ये चीज़ मुझे बहुत हिट कर रही है, मुझे बिलीव नहीं हो रहा है इस चीज़ पे, बेसिकली कहना ये चाहती हैं। एंड कहती हैं लाइफ is crazy कि भाई जो ज़िंदगी है वो आपको कहाँ से कहाँ लेके कब कहाँ चली जाएगी पता नहीं चलेगा, ज़िंदगी के किस मोड़ पे कौन सा डिसीजन आपको कहाँ पे सक्सेस की तरफ लेके जाएगा, कहाँ आपके डाउनफॉल की तरफ लेके जाएगा, वो खुद भी आपको नहीं पता होता है। तो ये खुद Jade Cargill ने कह के बताया है क्लियरली। काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड दिखती हैं एंड भाई इनके लिए बहुत ही बड़ा मोमेंट है, बिलीव मी। AEW के अंदर से अगर आप आ रहे हो निकल के सामने, AEW तो छोड़ो ना भाई, किसी भी प्रमोशन से सबका एंड गोल WWE होता है। कोई भी कितना कह ले कि नहीं नहीं हम AEW में खुश हैं, सबका सपना होता है कि WrestleMania में परफॉर्म करें, because wrestling का सबसे बड़ा एक्स्ट्रावेगेंजा है एंड यहाँ पे आके परफॉर्म करना AEW से Jade Cargill के लिए ऑब्वियसली बहुत ही बड़ा मोमेंट है। भले ही कैसा भी मैच हो, भले ही किक ऑफ में भी अगर वो कम्पीट करें, लेकिन ये मैच उनके लिए काफ़ी बड़ा है। जब वो एंटर करेंगी साठ पैंसठ हज़ार लोगों के सामने उस क्राउड में WrestleMania में अपने खुद के एंट्रेंस थीम प्रॉपर ग्राफिक के साथ, तो वो कितना बड़ा मोमेंट होगा भाई आप सोच लो। तो Jade Cargill को कॉन्ग्रेचुलेसन्स मेरी तरफ से। आप लोग क्या सोचते हो कमेंट करके बताना इसके बारे में जरूर से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है AJ Lee को लेके। क्या AJ Lee का WWE return हुआ है टीस? मैं आपको बता दूं भाई क्या सीन है क्या नहीं। अभी के हिसाब से लगता तो ऐसा ही है। आज से 9 साल पहले AJ Lee WWE से रिटायर हुई थी, उन्होंने अपना फाइनल मैच रेसल करा था WWE के अंदर WrestleMania के बाद वाले मंडे नाइट रॉ में। इसको लेके यूएसए नेटवर्क ने भी पोस्ट करा है, आप लोग देख सकते हो। Nine years ago AJ Lee gave us the Raw after WrestleMania surprise we didn't expect when she competed in her last match. ये इनका आखिरी मैच था WWE के अंदर, इसके बाद कभी भी कंपीट करते हुए आज तक नहीं दिखी AJ Lee, लेकिन आज ना कल इनका WWE return होगा, ये बहुत अच्छे से हम सबको मालूम है। CM Punk के आने के बाद ये चीज़ और ज़्यादा ऑब्वियस हो चुकी है।
इवन रिसेंट में AJ Lee ट्रेनिंग वगैरह भी करते हुए दिख रही थी, तो रिटर्न तो इनका होने वाला है, लेकिन क्या ये इस साल रॉ आफ्टर मेनिया में होगा? इसके चांसेस अब बढ़ते हुए दिख रहे हैं, because ये भी आया है पोस्ट यूएस नेटवर्क की तरफ से। तो भाई ये कहीं ना कहीं डब्ल्यू डब्ल्यू से अभी तो एटलीस्ट एफिलिएटेड है, बाद में भले ही इनकी डील खत्म हो जाए, ये वो जो भी हो जाए, लेकिन अभी तो एफिलिएटेड है। तो अभी के हिसाब से भाई ये एक मैसिव अपडेट है कि यूएस नेटवर्क ने AJ Lee को लेके पोस्ट करा है, तो शायद इनका रिटर्न हमें इस साल रॉ आफ्टर मेनिया में देखने को मिला। स्पेशली सीएम पंक आ चुके हैं तो भाई चांसेस हैं। ऑल्सो ट्रिपल एच के कंट्रोल का ये पहला रॉ आफ्टर मेनिया होगा, because पिछले साल क्या हुआ था कि विंस मैकमैन ही कहीं ना कहीं कंट्रोल कर रहे थे उस चीज़ को, ये बताया गया है। तो अभी ये ओवरऑल ट्रिपल एच के कंट्रोल का बिल्कुल पहला अच्छे से इंप्लीमेंट किया हुआ, बुक करा हुआ शो होने वाला है रॉ आफ्टर मेनिया। तो यहाँ पे क्या पता हमें एक बहुत ही मैसिव सरप्राइज देखने को मिल जाए। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, जो कि है जॉन सीना को लेके। जॉन सीना तैयार हैं the rock के लिए, ऐसा जॉन सीना ने पोस्ट करा है अपने इंस्टाग्राम पे। लोगों को ऐसा लगता है क्योंकि जॉन सीना ऐसे ही पोस्ट करके टीज करते हैं। जॉन सीना का अगर आपने इंस्टाग्राम पोस्ट देखा होगा तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं देखा आपने तो don't worry, आप लोग देख लो भाई अपने स्क्रीन के ऊपर। जॉन सीना कुछ ये पोस्ट करते हैं। यहाँ पे क्या लिखा गया है इस पोस्ट के अंदर, क्योंकि जॉन सीना तो कैप्शन नहीं लिखते हैं, फोटो के अंदर लिखा गया है coolest rock in the shop and पत्थर है एंड उसके ऊपर चश्मा लगा हुआ है, गॉगल्स हैं। तो यहाँ पे भाई coolest rock in the shop obviously rock का रेफरेंस है। तो जॉन सीना ऐसे ही टीज करते हैं, हम सबको मालूम है। एंड ऐसा नहीं है कि जॉन सीना WrestleMania में नहीं आएंगे, वो तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट कन्फर्म है कि आएंगे, आएंगे ही आएंगे, वो मैं हंड्रेड परसेंट आपको कह सकता हूँ। तो अभी के हिसाब से भाई ये रॉक को लेके टीज देते हैं कि शायद कुछ हमें देखने को मिले, शायद ये रेडी है रॉक के लिए। रॉक के ऊपर इनकी नजरें हैं, ऐसा फैंस बहुत सारी बातें अब कर रहे हैं भाई, अब तो पचास तरीके की बातें चालू हो जाएंगी because John Cena ने ये पोस्ट कर दिया है। तो आप खैर इसके बारे में क्या सोचते हो कमेंट करके बताना। वैसे भी हमें ऑलमोस्ट पता है कि क्या होने वाला है क्या नहीं। Rock, John Cena, Stone Cold सबके सब इन्वॉल्व होते हुए दिखेंगे। अभी देखना है कि कितनी कैपेसिटी में कहाँ कौन कैसे इन्वॉल्व होता है। अभी के हिसाब से जॉन सीना रॉक का रेफरेंस पोस्ट करते हैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे WrestleMania 40 को और हाइप करने के लिए। इस वीडियो के लिए गाइस फिलहाल ये कुछ अपडेट्स थी, I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को आने वाले टाइम में। और भी ऐसी W W news rumour update सबसे पहले पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ट्विटर पे तो जरूर से ही फॉलो कर लेना अगर आपने नहीं कराया तो, कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा मैं क्यों कह रहा हूँ करने के लिए। बाकी Whatsapp channel के भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।